Hey plantaholics, welcome back to my channel. Hope you are doing well. Friend, this video is all about top 15 heavy flowering plants for September garden. तो आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही खूबसूरत से ऐसे heavy flowering plants दिखाऊंगी जो कि पूरे September मंथ में आपके garden में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे। तो शुरुआत मैं करूंगी बहुत खूबसूरत से इन अडेनियम के plants के साथ। तो अडेनियम जो होते हैं वो समर से ज़्यादा मानसून में ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं, क्योंकि ये जो टाइम होता है वो इनकी फ्लावरिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल होता है। और आप देख सकते हो मेरे इन plants में कितने सारे flowers खिले हुए हैं। और फ्रेंड्स, इधर लखनऊ में अभी एक दो दिन पहले बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश और थंडर स्टॉर्म था, जिसकी वजह से मेरे इन plants में बहुत सारे flowers लगे थे तो वो भी गिर गए, क्योंकि जब इतनी ज़्यादा तेज़ बारिश होती है। अभी भी आप देख सकते हो वाइट वाले flowers कितने सारे गिरे हुए हैं। मैंने तो कई सारे तो हटा भी दिए, क्योंकि ये जो plants हैं मेरे ये लगातार बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं। और चूँकि जब बारिश होती है तो इन flowers का जो वेट होता है बारिश की बूंदों की वजह से बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो flowers खुद ही टूट के नीचे गिर जाते हैं। तो अगर आपको अडेनियम ओबेसम की इस तरीके से ग्राफ्टेड वैरायटीज़ पसंद है तो आप इसमें ऐसी रोज़ी वैरायटी भी लगा सकते हो, स्वाजिकम लगा सकते हो, फिर अरेबिकम जो होता है वो लगा सकते हो। तो जैसा भी आपकी चॉइस हो आप इनको ज़रूर से ज़रूर अभी भी लाकर लगा लीजिए। ये मेरे कुछ न्यू plants हैं, सभी फ्रेंड्स बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं और जब से मैं लेके आया मेरे न्यू plants में भी बहुत अच्छे से बर्ड्स वगैरह निकलना शुरू हो गई है। इसके बाद सेकंड जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है पिंक ट्रम्पेट वाइन का। ये भी इधर मानसून में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है और बारिश के बाद फ्रेंड्स सभी plants जो हैं वो एक तरीके से रिवाइव से हो जाते हैं और फिर वो बर्ड्स वगैरह प्रोड्यूस करना शुरू कर देते हैं। और ये जो प्लांट है स्पेसिफिकली ये इधर इस सीज़न में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। चूँकि इनका कलर थोड़ा सा अनयूजुअल सा होता है तो इस फ्लावरिंग प्लांट को भी अपने garden में ज़रूर लगाइए। और आज आप देख सकते हो मेरे यहाँ कितने खूबसूरत से flowers इनमें खिले हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है। फिर इधर जो नेक्स्ट आप प्लांट देख रहे हो ये है तिकोमा का। तो ये तिकोमा की ड्वार्फ वैरायटी है, मेरे पास दोनों ही है। मैं आपको ये ऑरेंज जुबली तिकोमा दिखा देती हूँ। ये आप देख सकते हो, ये भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत सा लगता है। ये भी न्यू plants हैं और ये भी आप देख लीजिए, ये भी ड्वार्फ वैरायटी है, इसमें ये कलर भी आपको मिल जाएगा। प्लांट बहुत ज़्यादा हाइट में नहीं जाता है, लेकिन वन डे flowers होते हैं तो बहुत ज़्यादा भर भर के इसमें फ्लावरिंग होती है। और इधर इन्होंने बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग की है मेरे इन plants ने। फिर इधर नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है अलमांडा। अलमांडा की ये सेमी वाइन वैरायटी है। अलमांडा के सभी जो वैरायटीज़ होती हैं, वाइन वैरायटी हो गया, सेमी वाइन, ड्वार्फ, सभी में बहुत अच्छे से इस समय फ्लावरिंग हो रही है। तो अगर आपने इस प्लांट को नहीं अभी तक अपने garden में इंक्लूड किया है तो ज़रूर से ज़रूर लगा लीजिए। कटिंग के थ्रू भी लग जाता है। अगर आपको कटिंग कहीं से मिल जाती है तो आप एक 5 to 6 inches की इसकी कटिंग लेके लगा दीजिए, बहुत आसानी से। अभी बारिश का टाइम भी चल रहा है, लग भी जाएगी। और अगर नहीं है, आपको नहीं मिल पा रही कटिंग, तो आप इसका नर्सरी से भी छोटा सा प्लांट ले आओ। देखो ये वाला भी कलर कितना ज़्यादा खूबसूरत सा लग रहा है। और मैंने एक चीज़ अलमांडा में देखी है कि जब इनको बारिश का पानी मिलता है तो इनके जो flowers होते हैं वो काफ़ी अच्छे से, उनका कलर भी जो होता है वो एक तरीके से इन्हेंस हो जाता है, काफ़ी डार्क कलर का। ये जो आप फ्लावर देख रहे हो, यही इसका कलर काफ़ी ज़्यादा डार्क सा हो जाता है। और जो भी वैरायटीज़ हैं सभी में ये चीज़ें हैं कि बारिश का पानी बहुत अच्छा होता है इनकी ग्रोथ के लिए और फ्लावरिंग के लिए भी। ये आप ड्वार्फ अलमांडा देख सकते हो, इसमें भी आज कुछ flowers खिले हुए हैं। और इनको अलमांडा को एक चीज़ आप ज़रूर नोट करिएगा, इन्हें पानी बहुत अच्छी मात्रा में चाहिए होता है, सॉइल मॉइस्ट पसंद होती है। अगर पानी कम सा हुआ तो इनके flowers पूरी तरीके से खिलते नहीं हैं, तो इसी वजह से बारिश में इनकी फ्लावरिंग बहुत अच्छे से होती है। और नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है एक्सोरा का। एक्सोरा अगर आपने मेरे पिछले वीडियोज़ देखे होंगे तो मैंने हर बार शेयर किया, ये जो पर्टिकुलर प्लांट है इसने इतने सारे flowers बनाए, आप देखो फिर से इसमें बर्ड्स बनना शुरू हो गई हैं। तो बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। तो एक्सोरा को भी आप अभी इस मंथ ज़रूर लगाइए। आप देख सकते हो कुछ flowers भी खिले हुए हैं और फिर न्यू बर्ड्स निकलना शुरू हो गई हैं। और इसके साथ साथ इसमें आपको इस तरीके की ड्वार्फ वैरायटी भी मिल जाएगी। अगर आपको स्पेस के लेकर थोड़ा सा आपका कंसर्न है तो आप छोटे plants को भी लगा सकते हो। इस तरीके से भर भर के ये flowers देता है और काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत सा लगता है। आज मेरे यहाँ इस प्लांट में आप देखिए कितने सारे बंचेस निकले हुए हैं और सब खिलना भी शुरू हो गए हैं। और फिर यही होता है कि बारिश में भी इसके भी बहुत सारे flowers जो थे वो टूट टूट के गिर भी गए, इतनी ज़्यादा तेज़ बारिश लगातार हुई है। तो अभी अब जाके धूप निकलना शुरू हो गई है तो थोड़ा सा plants के लिए सही है। इसके बाद नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है मॉस रोज़ का। मॉस रोज़ की ये जो देसी वैरायटी है ये फ्रेंड्स बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रही है। ये देख सकते हो आप, सारी कटिंग्स मैंने आप लोग के सामने दिखाई थी लगा कर भी, और अब इनका आप देख सकते हो अपडेट भी कितने अच्छे से इनमें सब flowers वगैरह निकल रहे हैं, बर्ड्स भी निकल रहे हैं। और ये बिल्कुल ओपन इन्वायरमेंट मैंने इसको दिया हुआ है, मतलब ये खुली जगह पे रखा हुआ है, बारिश का पानी भी मिल रहा है तब भी ये ख़राब नहीं हो रहा। बस आपको करना ये है कि अगर बारिश लगातार होती है और पानी भर जाता तो थोड़ा सा पॉट को टिल्ट कर देंगे तो पानी जो होगा एक्सेस वो ड्रेन आउट भी हो जाएगा, तो आपका प्लांट तब भी ये ग्रो और फ्लावरिंग बहुत अच्छे से करेगा, जैसा कि आप मेरे इन plants में देख रहे हो। इसके बाद नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है रेन लिली का। ऑल्दो ये अभी कुछ दिन पहले की क्लिप है जब इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छे से हुई। आज भी फ्रेंड्स अब इसमें नीचे से बर्ड्स निकलना शुरू हो गई हैं। मैं आप लोग के साथ वो वीडियो ज़रूर शेयर करूंगी जब एक बार पूरी तरीके से ये खिल जाएगा। लेकिन अगर आपके पास ये प्लांट है और इसने फ्लावरिंग कर दी है तो अभी भी देखिए बारिश हो रही है तो जैसे आप इसकी प्रूनिंग कर दीजिए। और मैंने आपकी ये किया है क्योंकि इसका पॉट टूट गया था तो मैंने एक बड़ा सा टब में मेरे पास रखा हुआ था तो उसको मैंने थोड़ा सा छेद करके उसमें सारे जो मेरे रेन लिली के plants थे उनको लगा दिया ताकि एक जगह पे रहे। ये वाला जो पॉट है ये ऑलरेडी ब्रेकआउट है और इनके भी मैंने इन दोनों को भी निकाल कर उसी में लगा दिया है और प्रूनिंग भी कर दी और फिर से बर्ड्स निकल रही है। जैसे ही फ्लावरिंग होगी मैं आप लोग के साथ वो वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी, तो आप इस प्लांट को भी ज़रूर से ज़रूर लगा लो। अभी भी बारिश हो रही है और फ्लावरिंग बहुत अच्छे से होगी। इसके बाद नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है हिबिस्कस का। हिबिस्कस फ्रेंड्स बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है इस समय और बारिश इसे भी पसंद होती है। और जो आपके पास अगर हाइब्रिड हिबिस्कस हैं तो उनमें भी आपके यहाँ फ्लावरिंग होना शुरू हो गई होगी, तो आप हिबिस्कस को ज़रूर से ज़रूर लगा लो।
चाहो तो आप देसी हिबिस्कस लगा सकते हो, नहीं तो आप हाइब्रिड हिबिस्कस लगा लो, उसका भी अब टाइम आ रहा है क्योंकि वो विंटर्स में जाकर बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। ये विंटर्स में फ्लावरिंग इतने अच्छे से देसी हिबिस्कस नहीं करते हैं। नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है रोजेस के। तो रोजेस में फ्रेंड कोई भी वैरायटी हो, इस तरीके से कश्मीरी गुलाब हो या फिर हाइब्रिड टी रोजेज हो, फ्लोरीबंडा हो, सभी के सब आप फ्लावरिंग करना शुरू कर दिए हैं। तो इस प्लांट को भी आप अभी ज़रूर लगा लो। मानसून में अब ये बहुत अच्छे से आपको नर्सरी में देखने को मिल जाएंगे। तो जैसी भी आपकी चॉइस हो, आपको जो कलर पसंद हो, जो वैरायटी पसंद हो, आप उसके अकॉर्डिंग भी लाकर लगा सकते हो। उसमें देसी जो गुलाब होता है वो भी बहुत अच्छे से इस समय फ्लावरिंग कर रहा है। तो अब ये जो टाइम है इनके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो इन plants को भी आप नर्सरी से लाकर लगा सकते हो। और आप इस तरीके से देसी गुलाब की कटिंग को लगा लीजिए, कटिंग के थ्रू बहुत आसानी से लग जाता है। छोटी सी भी कटिंग आप लगा लोगे तो बहुत अच्छे से इसमें भी फ्लावरिंग होगी। चूँकि बारिश इतनी ज़्यादा हुई, मेरे यहाँ जितने भी flowers थे वो भी फ्रेंड्स रात में भी चूँकि हुई थी थोड़ी बहुत बारिश, तो उसकी वजह से भी flowers जो थे वो सब गिर से गए थे। तो इस वजह से भी अभी बहुत ज़्यादा flowers देखने को नहीं मिल पा रहे प्लांट में, क्योंकि ऑलमोस्ट सभी शेडी हुए जा रहे हैं ज़्यादा बारिश की वजह से। और इधर जो आप नेक्स्ट फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है euphorbia milii. Euphorbia milii friend बहुत ही ज़्यादा हार्डी प्लांट होता है, पूरी समर से लेकर इधर मानसून तक इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होती है। September मंथ में भी आप देख सकते हो कितने अच्छे से इनमें flowers खिल रहे हैं। तो इसकी जो भी वैरायटी आपको लगानी हो आप कटिंग के थ्रू लगा सकते हो। आप ये देखिए, ये मिनी जो जिसमें मिनी flowers निकलते हैं बहुत छोटे छोटे से, ये वाली भी वैरायटी आप ला के लगा लो, बहुत ही ज़्यादा देखने में खूबसूरत से भी लगती है। इसके बाद नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है मुसंडा का। मुसंडा का जो ये टाइम है वो काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल है, क्योंकि इस समय ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है, भर भर कर आपको flowers देगा। आप चाहो तो इसे पॉट में भी लगा सकते हो, नहीं तो इस तरीके से मैंने तो ज़मीन में लगाया हुआ है, यहाँ पर इसकी फ्लावरिंग बहुत अच्छे से हो रही है। तो आप इस प्लांट को भी ज़रूर से ज़रूर इंक्लूड करो अपने garden में, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत ये प्लांट देखने में लगता है। और आप देख सकते हो मेरे इस प्लांट में कितने सारे flowers खिले हुए हैं। ये देखिए कितना ज़्यादा देखने में ये खूबसूरत सा लग रहा है। अभी और इसमें flowers निकल कर आएंगे तो जब एक बार पूरी तरीके से पूरा का पूरा प्लांट कवर अप हो जाएगा तो वो भी मैं वीडियो आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। इसके बाद नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है मधुकामिनी का। मधुकामिनी के फ्रेंड्स मेरे पास बहुत सारे plants हैं, तो किसी में बड्स निकल रही है, किसी में फ्लावरिंग होकर ख़त्म हो गई है, फिर से बड्स आ रही है। तो मैं इस प्लांट को भी आप लोग को रिकमेंड ज़रूर करूँगी कि मैं आपको flowers दिखा रही हूँ कि इस तरीके से flowers निकल रहे हैं, क्योंकि मेरे यहाँ भी कुछ plants में बड्स वगैरह फिर से आना शुरू हो गई है। तो आप भी इस प्लांट को ज़रूर से ज़रूर अपने garden में इंक्लूड करो। एक फ्रेग्रेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है, देखने में भी इसके flowers खूबसूरत से लगते हैं। तो इस प्लांट को आप चाहो तो कटिंग से लगा सकते हो, नहीं तो आप प्लांट ला कर ले आओ, ड्वार्फ वैरायटी भी मिल जाएगी, इस तरीके से ट्री वैरायटी भी मिल जाएगी। नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है बोगनवेलिया का। बोगनवेलिया भी एक काफ़ी ज़्यादा हार्डी permanent flowering प्लांट होता है। मानसून में थोड़ी सी इसकी फ्लावरिंग रुकती है, क्योंकि जो बारिश का पानी होता है उसमें नाइट्रोजन की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा होती है जो कि फोलिएज ग्रोथ को बूस्ट करता है। लेकिन जैसे ही बारिश थोड़ी सी कम होती है, धूप तेज़ निकलती है, तो फिर से इनमें फ्लावरिंग होना शुरू हो जाती है। और मेरे भी ऑलमोस्ट सभी प्लांट्स में बर्ड्स वगैरह निकलना शुरू हो गई हैं। तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर से ज़रूर लगा लो। थ्रू आउट the year इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होती है, बस विंटर्स का डोमेंसी का पीरियड होता है। इसके बाद नेक्स्ट जो आप फ्लावरिंग प्लांट देख रहे हो ये है कनेर का। तो फ्रेंड्स कनेर का भी मेरे यहाँ 2-3 plants हैं, 2 plants हैं। तो एक ये वाला प्लांट आप देख लो और एक और है, उसमें तो अभी बर्ड्स नहीं है। इसमें आप देख सकते हो कितनी सारी बर्ड्स निकली हुई हैं। तो September मंथ में इसमें भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होती है, तो आप इस प्लांट को भी अपने garden में इंक्लूड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप अभी जुड़े हो मेरे इस चैनल पर तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि इन फ्लावरिंग plants में से कौन से plants आपने ऑलरेडी लगा लिए हैं या फिर आप इस वीडियो को देखने के बाद लगाने वाले हो। तो वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Hope you like the video. Thank you so much.